क्यों बायर्स क्यों आ रहे हैं? बायर्स आ रहे हैं इन प्रॉफिट को देख के, ठीक है। ये जो प्रॉफिट इसको मिल रहा है ना सबको, इस प्रॉफिट को सुन सुन के, ठीक है, वीडियो पे वीडियो बन रही है यूट्यूब पे, यूट्यूबर्स वीडियो डाल रहे हैं, सबको प्रॉफिट दिख रहा है, ठीक है, प्रॉफिट सबको दिख रहा है। और इस प्रॉफिट को देखते ही, ठीक है, ये जो प्रॉफिट मिला है इसको देखते ही नए ट्रेडर्स यहाँ पे इंटरेक्ट हो रहे हैं और सब लोग यहाँ पे बाइंग कर रहे हैं, ठीक है। और बायर्स ज़्यादा आ रहे हैं तो इसका प्रॉफिट ऊपर की ओर जा रहा है, ठीक है। लेकिन भाई मैं आपको फिर से एक बात बताना चाहूँगा, आप भाई एक बात समझ के देखिए, ठीक है, आप एक बात समझिए, दिमाग पर जोर डालिए, ठीक है, बाइंग कैसे हो रही है, ठीक है। ये जो बायर्स लाखों आ रहे हैं और बाइंग हो रही है और ये प्रॉफिट ऊपर की ओर जा रहा है, ठीक है, कैंडल ऊपर की ओर बन रही है। बाइंग कैसे हो रही है? बाइंग ऐसे हो रही है क्योंकि सेलर्स बेच रहे हैं, ठीक है, बड़े ट्रेडर्स बेच रहे हैं तभी तो आप खरीद पा रहे हो, ठीक है। बड़े ट्रेडर्स अगर बेचेंगे, ठीक है, बड़े ट्रेडर्स अगर बेचेंगे तभी तो आप बाई कर पाओगे भाई, तभी तो आप ऊपर की ओर, तभी तो आप इसमें एंट्री कर पा रहे हो, ठीक है। अगर कोई बेचेगा नहीं तो आप बाई कैसे कर पाओगे? तो बड़े ट्रेडर्स सेल कर रहे हैं, अपना प्रॉफिट बुक कर रहे हैं और आप लोग इसमें एंट्री कर रहे हो, ठीक है, आप लोग इसमें एंट्री करते जा रहे हो। हेलो ट्रेडर्स, तो हेलो, स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। आज एक बार फिर हम यहाँ पे Adani Wilmar लिमिटेड के बारे में बात करने वाले हैं भाई। तो आप देख सकते हैं प्रॉफिट पे प्रॉफिट दिए जा रहा है, प्रॉफिट ही प्रॉफिट हो रहा है, आपका अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है, ठीक है। सब लोग खुश हो रहे हैं भाई, क्योंकि भाई डेली लगभग पाँच परसेंट का प्रॉफिट डेली मिल रहा है, तो अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है, ठीक है। लेकिन आप इसके अगर फंडामेंटल्स को चेक करेंगे ना, तो फंडामेंटल्स में आपको दिखेगा भाई कि इसके कितना चेंजेज आया है, ठीक है, फंडामेंटल्स में कितने चेंजेज आए हैं। और फंडामेंटल्स को चेक करने के बाद आपको पता चलेगा भाई कि इसे होल्ड करना चाहिए या सेल करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हम फिर से यहाँ पे चार्ट कैलकुलेशन करेंगे और भाई आपको बताऊंगा कि यहाँ पे होल्ड करना चाहिए या सेल करना चाहिए, ठीक है। तो फंडामेंटल्स एक मिनट में चेक कर लेते हैं भाई, वीडियो को पूरा देखना और इसके बिल्कुल भी मत करना भाई। अगर आप चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें। तो भाई लोग इसके अबाउट में आप सब लोग जानते हैं और जो बिगनर भाई हैं उनको मैं थोड़ा सा यहाँ पे बताना चाहूँगा कि Adani Wilmar is F M C G food company in India, ठीक है। और काम क्या करती है, kitchen commodities for Indian consumers, ठीक है, इंक्लूडिंग एडिबल ऑयल, खाने का तेल भाई, वीट फ्लोर, आटा, चावल, दालें और चीनी, ठीक है। और अदर प्रोडक्ट्स भी हैं इसके जो divergence range of brands of across a broad price spectrum and cater to different customer groups. तो भाई फंडामेंटल्स में यहाँ पे आपको मैं दिखाना चाहता हूँ कि मार्केट कैप यहाँ पे देख सकते हैं, मार्केट कैप कितना है, एक लाख नौ हज़ार तीन सौ इक्यावन करोड़ का मार्केट कैप, ठीक है। कितना बड़ा, कितना बड़ा मार्केट कैप है इसका। और करंट प्राइस की बात करें तो आठ सौ इकतालीस रुपये की करंट प्राइस है और हाई लो की बात करें तो आठ सौ तैंतालीस रुपये का हाई है और दो सौ इक्कीस रुपये का लो है, ठीक है। स्टॉक का पीई रेशियो है एक सौ सड़सठ और बुक वैल्यू यहाँ पे तेईस रुपये साठ पैसे की। तो आर ओ सी आर ओ यहाँ पे आप देख सकते हैं भाई चौबीस परसेंट की आर ओ सी है और आर ओ ई यहाँ पे है लगभग चौबीस परसेंट की। फेस वैल्यू एक रुपये की है, लेकिन नेट प्रॉफिट देख सकते हैं भाई, नेट प्रॉफिट यहाँ पे छः सौ पचपन करोड़ रुपये का इसने नेट प्रॉफिट किया है। और एनुअल नेट प्रॉफिट तो भाई पिछले साल तो इसने किया क्या होगा, इसी साल इसने यहाँ पे लिस्टेड हुई है, तो छः सौ पचपन करोड़ का इसका पिछले साल का भी एनुअल प्रॉफिट है। अदर इनकम की बात करें तो एक सौ चार करोड़ की अदर इनकम हुई है। अदर इनकम भाई पिछले साल की भी एक सौ चार करोड़ है। प्रॉफिट की ग्रोथ यहाँ पे देख सकते हैं छियासठ परसेंट इसने प्रॉफिट की ग्रोथ की है, ठीक है। सेल्स ग्रोथ की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पच्चीस परसेंट इसने सेल्स की ग्रोथ को भी बढ़ाया है, ठीक है। प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पे देख सकते हैं बहुत बड़ी प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पे लगभग अट्ठासी परसेंट की प्रमोटर होल्डिंग है। और पब्लिक होल्डिंग की बात करें तो नौ पॉइंट चौंसठ परसेंट इसकी पब्लिक होल्डिंग है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है लगभग साढ़े तीन परसेंट का। कर्ज इसके पास बहुत ही छोटा सा कर्ज है इसके पास उन्नीस सौ चार करोड़ रुपए का, ठीक है। एक लाख नौ हज़ार करोड़ की कंपनी है भाई, बहुत छोटा सा कर्ज है इसके पास उन्नीस सौ चार करोड़, ठीक है। एफ आई आई होल्डिंग यहाँ पे देख सकते हैं भाई दो परसेंट इसकी एफ आई आई होल्डिंग है, डी आई होल्डिंग पॉइंट इकतालीस परसेंट है।
और रिजर्व्स यहाँ पे देख सकते हैं दो हज़ार नौ सौ बावन करोड़ के इसके पास रिजर्व्स पड़े हैं। तो ये लोग फंडामेंटल्स यहाँ पे आप, आपको मैंने बताए हैं। फंडामेंटल्स में क्या मिला भाई, तो कर्ज की बात करें तो उन्नीस सौ चार करोड़ का छोटा सा कर्ज है इसके पास, ठीक है। कर्ज में कोई दिक्कत नहीं है, फंडामेंटल्स स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। कंपनी ने केवल प्रॉफिट दिखाया आपको जब से लिस्टेड हुई है। और मेन चीज़ क्या है इसमें, मार्केट कैप, ठीक है। कंपनी को प्रॉफिट हुआ है तो मार्केट कैप भी बढ़ा है, और एक लाख नौ हज़ार करोड़ का इसका मार्केट कैप भाई बहुत बड़ा इसने मार्केट कैप बनाया है अपना, ठीक है। तो इसके लंबे टारगेट्स हैं और आपको अचीवमेंट मिला भी है भाई, लंबे टारगेट्स आपको मिले भी हैं, ठीक है। अच्छा प्रॉफिट आपको दिखाया भी है। लेकिन बात करूँगा मैं चार्ट में जाके, तो चार्ट में हम आ चुके हैं भाई। कल में कल ही बिल्कुल बिल्कुल कल ही मैंने आपको वीडियो बना के दिखाई थी भाई, और उस वीडियो मैंने आपको ठुक कर बोला था भाई, ठीक है। कल भी की वीडियो मैंने आपको बोला था कि 860, ठीक है, 860 या 870 के आसपास मैंने आपको रेजिस्टेंस बोला था लगभग, ठीक है। वो मुझे आज भी याद है भाई, मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि भाई कि मैंने ऐसा नहीं बोला था, ठीक है। 860 या 70 के आस पास में मैंने आपको रेजिस्टेंस बोला था, ठीक है। तो कल के दिन, ठीक है, आज के दिन यहाँ पे इस कैंडल को आप गौर से देखने की कोशिश करें तो इसमें क्या हो रहा है कि सुबह के टाइम में ये कम ये भाई इस कैंडल यहाँ पे डाउन थी, ठीक है। सुबह के टाइम में ये कैंडल यहाँ पे डाउन में आई थी, तो हो सकता था कि मुझे लग रहा था कि मेरी कैलकुलेशन सही होने वाली है और यहाँ से एक डाउनफॉल आपको मिलने वाला था, ठीक है। लेकिन बायर्स यहाँ पे इतने इंटरेक्ट हुए भाई बहुत ज़्यादा, ठीक है। क्यों बायर्स क्यों आ रहे हैं, बायर्स आ रहे हैं इन प्रॉफिट को देख के, ठीक है। ये जो प्रॉफिट इसको मिल रहा है ना सबको, इस प्रॉफिट को सुन सुन के, ठीक है, वीडियो पे वीडियो बन रही है यूट्यूब पे, यूट्यूबर्स वीडियो डाल रहे हैं, सबको प्रॉफिट दिख रहा है, ठीक है, प्रॉफिट सबको दिख रहा है। और इस प्रॉफिट को देखते ही, ठीक है, ये जो प्रॉफिट मिला है इसको देखते ही नए ट्रेडर्स यहाँ पे इंटरेक्ट हो रहे हैं और सब लोग यहाँ पे बाइंग कर रहे हैं, ठीक है। और बायर्स ज़्यादा आ रहे हैं तो इसका प्रॉफिट ऊपर की ओर जा रहा है, ठीक है। लेकिन भाई मैं आपको फिर से एक बात बताना चाहूँगा कि आज भी मैं वही बात कहना चाहता हूँ, 870 के आसपास का इसका जो रेजिस्टेंस है, ठीक है, 870 के आसपास जो इसका रेजिस्टेंस है वो मेरा आज भी है, ठीक है। आज भी मैं उसी बात को कह रहा हूँ कि 870 के पास इसका रेजिस्टेंस होना चाहिए। कैलकुलेशन यही कहती है भाई, क्योंकि आरएसआई आप देख सकते हैं, आरएसआई यहाँ पे ओवर बॉट जोन में, ठीक है। आरएसआई जब ओवर बॉट जोन में होगा इसका भाई इसे डाउन आना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये डाउन आएगी कम से कम इतना, ठीक है, कम से कम इतना डाउन आएगी तभी ये अच्छा प्रॉफिट आपको लॉन्ग टर्म में दिखा सकती है, ठीक है। क्योंकि कंपनी भाई सीधे ऊपर की ओर जाएगी भाई तो बहुत ज़्यादा गिरने गिरेगी, ठीक है। बहुत अच्छा प्रॉफिट ये दे चुकी है, बहुत बड़ा, ठीक है। अगर इसे और भी प्रॉफिट देना है भाई, और भी ऊपर जाना है तो केवल सीधे, ठीक है, सीधे तक ऐसे कोई भी प्रॉफिट नहीं दे सकती है भाई, ठीक है। हो सकता है मेरी कैलकुलेशन गलत हो जाए, दो चार दिन दस दिन और भी प्रॉफिट दे दे, लेकिन जब ये गिरेगी भाई तो आपको लॉस ही लॉस होगा, प्रॉफिट आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। जैसे अब बायर्स की लाइन लगी हुई है, सेलर नहीं है, ठीक है, ऐसे ही सेलर्स की लाइन लगी हुई होगी, बायर्स एक भी नहीं होगा, ठीक है, जीरो बायर्स होंगे, ठीक है। तो वही मैं आपको यहाँ पे फिर से दोबारा इसी बात को कहना चाहता हूँ कि आप एक कैंडल देख सकते हैं, यहीं से डाउनफॉल आ रहा था, लेकिन बायर्स इतने ज़्यादा हुए, छोटे बायर्स, ठीक है, नए जो ट्रेडर्स हैं वो इस प्रॉफिट को देखकर यहाँ पे एंट्री कर रहे हैं, ठीक है। छोटे ट्रेडर्स, ठीक है, बड़ा ट्रेडर भाई एक भी नहीं मिलेगा आपको जो हज़ार दो हज़ार क्वांटिटी में इसमें यहाँ पे बाई कर रहा है, ठीक है, जो प्रोफेशनल होगा, ठीक है।
जो प्रोफेशनल ट्रेडर होंगे भाई, जो सब कुछ जानते हैं, वो यहाँ पे केवल सेलिंग कर रहे हैं, प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं, ठीक है। अब भाई एक बात समझ के देखिए, ठीक है, आप एक बात समझिए, दिमाग पर जोर डालिए, ठीक है, बाइंग कैसे हो रही है, ठीक है, ये जो बायर्स लाखों आ रहे हैं और बाइंग हो रही है और ये प्रॉफिट ऊपर की ओर जा रहा है, ठीक है, कैंडल ऊपर की ओर बन रही है। बाइंग कैसे हो रही है? बाइंग ऐसे हो रही है क्योंकि सेलर्स बेच रहे हैं, ठीक है, बड़े ट्रेडर्स बेच रहे हैं तभी तो आप खरीद पा रहे हो, ठीक है। बड़े ट्रेडर्स अगर बेचेंगे, ठीक है, बड़े ट्रेडर्स अगर बेचेंगे तभी तो आप बाई कर पाओगे भाई, तभी तो आप ऊपर की ओर, तभी तो आप इसमें एंट्री कर पा रहे हो, ठीक है। अगर कोई बेचेगा नहीं तो आप बाई कैसे कर पाओगे? तो बड़े ट्रेडर्स सेल कर रहे हैं, अपना प्रॉफिट बुक कर रहे हैं और आप लोग इसमें एंट्री कर रहे हो, ठीक है, आप लोग इसमें एंट्री करते जा रहे हो। तो भाई नए ट्रेडर्स की वजह से ये चार्ट थोड़ा कैंडल ऊपर की ओर जा रही है, ठीक है, अच्छा है, आपको प्रॉफिट मिल रहा है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, प्रॉफिट मिलना चाहिए, सबको प्रॉफिट मिलना चाहिए। लेकिन मैं कैलकुलेशन के हिसाब से बोल रहा हूँ भाई, एनालिसिस के हिसाब से बोल रहा हूँ। यहाँ पे आरएसआई भी यहाँ पे कुछ कह रहा है, ठीक है, ये इंडिकेटर्स वैसे ही फालतू में नहीं बनाए हैं, ठीक है। आरएसआई, हाँ ये होता है कि आरएसआई ओवर बोर्ड जोन में चलता रहता है, ठीक है, चलता रहता है, प्रॉफिट मिलता रहता है, ठीक है, लेकिन कितना मिलेगा भाई ये भी तो देखिए, प्राइस रेंज के हिसाब से अगर परसेंटेज नापे हम तो आप देख सकते हैं वन वे दिया है, ठीक है, वन वे आप देख सकते हैं यहाँ पे लगभग डेढ़ सौ परसेंट का प्रॉफिट ये दे चुका है, ठीक है, डेढ़ सौ परसेंट के आसपास ये प्रॉफिट दे चुका है। तो कितना प्रॉफिट देगा ये भाई? दो हज़ार चार हज़ार का प्रॉफिट पेनी स्टॉक्स देते हैं, ठीक है, पेनी स्टॉक होगा कोई दो रुपये से सौ रुपये तक पहुंच गया, ठीक है, तो ऐसे प्रॉफिट देते हैं वो, ऐसे ही वो गिरते भी हैं, ठीक है, ऐसे ही वो गिरते भी हैं और वे फिर स्ट्रगल करते रहते हैं, सबका पैसा उसी में फंस जाता है, ठीक है। आपने जैसे पेनी स्टॉक में किसी ने पाँच रुपये का बाई किया, ठीक है, पेनी स्टॉक में यहाँ पे पाँच रुपये, यहाँ पे पाँच रुपये का बाई किया, पेनी स्टॉक में अच्छा प्रॉफिट हुआ और लगभग वो पहुँच गया भाई लगभग आप समझिए अस्सी रुपये का, ठीक है, प्रॉफिट अच्छा मिला, लेकिन बुक नहीं करते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे बुक नहीं कर रहे हो आप, यहाँ पे एंट्री कर रहे हो जो कि बुकिंग जोन है ये, ठीक है, प्रॉफिट बुकिंग जोन में आप एंट्री कर रहे हो, ठीक है। आप अस्सी रुपये पर सेल नहीं करोगे और जब पेनी स्टॉक नीचे गिरेगा ना लगभग बीस रुपये पे, ठीक है, तो बीस रुपये पे यहाँ पे स्ट्रगल करता रहेगा, आपको उम्मीद रहेगी ये ऊपर जाएगा, लेकिन ये ऊपर जाता ही नहीं है, यहीं पर घूमता रहता है, फिर साल दो साल में बाद में ये ऊपर की ओर जाने लगता है, ठीक है। तो पेनी स्टॉक्स में ऐसा होता है, ठीक है। ये है बड़ा स्टॉक भाई, लेकिन भाई ये शेयर अच्छा शेयर है, अच्छी कंपनी है, बड़ी कंपनी है, ठीक है। मार्केट कैप देखिए इसका, मार्केट कैप सवा लाख करोड़ के आसपास पहुंच रहा है, मार्केट कैप इसका बहुत बड़ा है, तो प्रॉफिट देगी तो हिसाब से देगी भाई, ऐसे प्रॉफिट नहीं देगी कि वो सीधा तीर बना दे, ठीक है। तीर बन भी चुका है, ये भी तो समझिए आप, तीर बन भी चुका है तो कितना लंबा जाएगा ये, बादल को छुएगा क्या? तो इतना ही प्रॉफिट मिलना चाहिए भाई, तो बहुत है भाई, 900 के आसपास पहुंच जाए अगर ये तो प्रॉफिट बुकिंग शुरू कर दो भाई। नए ट्रेडर्स जो हैं उनके लिए मैं बोल रहा हूँ, प्रोफेशनल हैं भाई वो कुछ भी करें, ठीक है, प्रोफेशनल ट्रेडर्स तो कुछ भी करें, लेकिन नए जो ट्रेडर्स हैं वो फंस सकते हैं भाई। तो इतने ओवर बोर्ड जोन में बाइंग मत कीजिए, ठीक है। आपको प्रॉफिट बुक करो या ना करो, लेकिन आप इसमें एंट्री मत करो इस जगह पे, ठीक है। ओवर बोर्ड जोन है ये, और यहाँ पे एंट्री करोगे तो यहाँ पे आपका लॉस हो सकता है। फिर भी मैं यही कह रहा हूँ आठ सौ सत्तर अस्सी के आसपास, अस्सी नहीं बोल रहा हूँ भाई, आप कहोगे कि यहाँ पे आप टारगेट बढ़ाते जा रहे हो, आठ सौ सत्तर के आसपास यहाँ पे एक रेजिस्टेंस होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे सैंतीस अड़तीस रुपये यहाँ पे आज बढ़े हैं, ठीक है, अड़तीस रुपये इसमें ऐड कर दो, आठ सौ इकतालीस, ठीक है, आठ सौ इकतालीस प्लस अड़तीस ऐड कर दो इसमें पाँच परसेंट का, ठीक है, तो कितने हुए आठ और एक नौ, लगभग अस्सी हो गए भाई, ठीक है। आठ सौ अस्सी के आसपास इसका टारगेट इसका लास्ट है, ठीक है, आठ सौ अस्सी के आसपास इसका रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो और भाई एक बात मैं आपको और दोबारा बताना चाहूँगा कि अगर ये कल के दिन प्रॉफिट देता है, ठीक है, कल के दिन है थर्सडे, ठीक है, और फ्राइडे, ठीक है, फ्राइडे के दिन अगर इसने रिजल्ट नहीं दिया, ठीक है, तो आप याद रखना सोमवार के दिन इसको डाउनफॉल दिखाना होगा। और मैं एक और भी अगेन वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, अगर ये कल भी प्रॉफिट देता है तो मैं अगेन वीडियो बनाऊंगा, फिर भी मैं कहूंगा कि सोमवार के दिन, सोमवार तक आप इसमें रिजल्ट देख सकते हो, ठीक है। मैं इसमें लिख के बोल रहा हूँ भाई कि मंडे, ठीक है, मंडे के दिन आप इसमें रिजल्ट देख सकते हो। और मंडे के दिन अगर ये रिजल्ट नहीं देता है भाई, तो भाई मैंने आपको पहले ही वीडियो में बोल दिया कि आर एस आई यहाँ पे ओवरबॉट जोन में चलता रहेगा, फिर कोई भी यूट्यूबर इसकी कैलकुलेशन नहीं निकाल सकता, ठीक है। यूट्यूबर्स क्या करेंगे, न्यूज़ को दिखाते रहेंगे, ठीक है, आपको केवल गूगल पर जाते रहेंगे और न्यूज़ को दिखाते रहेंगे, लेकिन चार्ट की कैलकुलेशन नहीं हो सकती, ठीक है, कोई भी कैलकुलेशन नहीं हो सकती अगर ये 900 प्लस जाता है, ठीक है, 900 प्लस अगर ये जाता है तो इसमें कोई भी कैलकुलेशन काम नहीं करेगी, फिर ये मर्जी जब इसकी आएगी तब ये नीचे गिरेगा, ठीक है। तो 900 प्लस ये नहीं जाना चाहिए, मंडे के दिन आपको रिजल्ट इसमें दिख सकता है। तो वीडियो को पूरा देखना भाई, अगर आप चैनल पर नया हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।